नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपुन टोपिक लेकर आया हूँ आपको स्वस्थ बनाने के विशे में आपको बहुत सारी बेमारियों से बचाने के विशे में उंगलियों को इस त प्रूप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकोन है आप उसके उपर क्लिक करना ना पुले क्योंकि इससे आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो के नोटिपकेशन आती रहेगी जिससे आप देखकर अपने लिए फाइदा उठा सकती है तो आईए दोस्तो अब बात करते हैं अपने टोपे की प्राचीन जापानी कला के निसार प्रतेक उंगली विसेस बीमारी और भावनाओं के साथ जुड़ी होती है हमारे हाथ की पांचों उंगलियां सरीर के अलग-अलग अंगों से जुड़ी होती है इसका मेनिंग आपको दर्द नासक दवाईयां खाने के बज़ाए इस असा हमारे हाथ की अलग-अलग उंगलिया अलग-अलग बिमारियों और भावनाओं से जुड़ी होती है साइद आपको पता नहों हमारे हाथ की उंगलिया चिंता डर और चड़़चडा बंदूर करने की सम्ता लगती है तो आए जानते हैं उनके बारे में सबसे पहला जुड़ा हमारे फेपड़ों से जुड़ा होता है अगर आपकी दिल की धड़कन तेज है तो हलके हातों से अंगूठे पर मसाज करें या हलका सा खींचे इस से आपको अराम मिलेगा तरजनी उंगली ये उंगली आतों से जुड़ी होती है अगर आपके पेट में दर्ध है तो इस उंगली को हलका सा रखने, दर्द कम होता महसूस होगा। बीच की उंगली, ये उंगली परिसंच्रम तंतर से जुड़ी होती है। अगर आपको चक्कर या आपका जी घबरा रहा है, तो इस उंगली पर मालिस करने से तुरंत रहात मिलती है। तीसरी उंगली, ये उंगली आपकी मनोदसा से जुड़ी होती है, अगर किसी कार आपकी मनोदसा अच्छी नहीं है या सांती चाहते हैं, तो इस उंगली को हलका सा मसाज करें और खीजे, आपको जल्द ही इसके अच्छे नतीजे प्राप्त हो जाएंगे, आपका मन खिल ब्दर की तरह गायब हो जाएगा, इसे मसाज करने से केडनी भी तंदुरुष्ठ रहती हैं, और हम सवस्थर रहते हैं, तो दोस्तो आप इन उपायों का इस्तमाल करके, दवाईयां खाने से बस सकते हैं, और अपने दरद का इलाज कर सकते हैं, तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वडियो को लाइक वे शेयर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम चबरदस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमे बना सकते हैं और सुखमे जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों